तो दोस्तों, आज मैं शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी रेसिपी जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कोई भी दर्द हो, सर दर्द है, kamar dard है, जोड़ों का दर्द है, कोई भी दर्द हो तो एक लड्डू आपने अगर सुबह खा लिया तो आप धीरे धीरे महसूस करेंगे कि ये दर्द कम होने लगा है। तो ये बच्चों से लेके बड़ों तक के लिए बहुत ही गुणकारी और फ़ायदे वाली रेसिपी है। तो चलिए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो ये देखिए, ये gond ke laddu बनाने के लिए ये चीज़ें चाहिए। तो इसमें गुड़ है, अखरोट है, मनुक्के हैं थोड़े से, काजू लिए मैंने, एक कटोरी मैंने गूंद लिया है, दो चम्मच मैंने बेसन लिया है और ये है सौंठ, ये लिया है मैंने, थोड़ी सी सौंफ का पाउडर लिया है और बादाम लिया है, गेहूं का आटा है और पिसा हुआ खोपरा है सूखा वाला, और ये एक कटोरी गुड़ है और घी लिया है मैंने एक कटोरी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पे और गैस ऑन कर दिया है और दो चम्मच तीन चम्मच में घी डालूंगी इसमें। अब इसमें सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट को फ्राई कर लेंगे, थोड़े से सेक लेंगे इन्हें। तो अभी मैं निकाल लूँगी, ये हो चुके हैं। अब इसी में मनुक्का और खोपरा भी डाल दूँगी और इसे भी हम फटाफट सेक लेंगे। मनुक्का जल जाते हैं इसलिए ड्राई फ्रूट के साथ मैंने उसे नहीं सेका है, वो बहुत जल्दी जल जाते हैं। तो ये खोपरा हो चुका है, इसे भी मैं निकाल लेती हूँ एक बाउल में। अभी सेम कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं फिर से एक चम्मच घी डालूंगी और ये गोंद को थोड़ा-थोड़ा करके मैं इसमें फ्राई करूँगी। तो मैं ये गोंद इसमें डाल रही हूँ, मैंने थोड़ा ही डाला है और उसे थोड़ी देर रहने दूँगी। तो सब गोंद मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया और एक प्लेट में निकाल लिया है इसे। अभी इसी घी में एक चम्मच में और घी डालूंगी और वो गेहूं का आटा और बेसन इसी में मैं सेकूंगी। तो इतने घी में डाल रही हूँ, अगर घी कम लगेगा तो मैं और इसमें डालूंगी। तो बेसन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स इसमें। तो देखिए मैं इसे सेक रही हूँ ना, तो मुझे थोड़ा सूखा लग रहा है, तो मैंने और घी डाल दिया है दो चम्मच इसमें और इसे मैं सेकूंगी। तो इसका कलर चेंज होएगा, पूरे घर में इसकी भीनी भीनी खुशबू आने लग जाती है। तब तक इसे सेकना है। ये ब्राउन हो जाता है तो मेरा बेटा उसे सेक रहा है, तब तक मैं ड्राई फ्रूट, अ, ये कर लेती हूँ, ग्राइंड कर लेती हूँ। तो मैंने ज़्यादा बारीक नहीं किया है, थोड़ा ही किया है और इसे निकाल लूँगी मैं एक बाउल में, बड़े बर्तन में मैं निकाल रही हूँ ताकि इसी में सब हम मिक्स कर देंगे जितना भी हमने बनाया है सब। तो ये देखिए हमारा आटा दोनों गेहूँ का आटा और बेसन हो चुका है। इसने कलर भी चेंज कर दिया है और सिक भी गया है अच्छे से। तो ये हम जो जिसमें हमने ड्राई फ्रूट निकाला था उसी में ये आटा भी हम निकाल देंगे इसी के साथ में मिक्स करने के लिए। तो अभी ये गर्म है तब तक रख दूँगी मैं। और ये नारियल जो हमने पीस के रखा था सेक के वो और मनुका वाला वो सब इसमें हम डाल देंगे और इसे मैं ऐसे ही रख दूँगी अभी साइड में। तब तक चलिए अभी ये जो हमने गोंद फ्राई करके रखा था इसे मैं ग्लास से क्रश कर रही हूँ थोड़े से। तो थोड़े से इनको बड़े रखूँगी ताकि ये जब मुंह में आते हैं ना इनके चंक्स बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो अगर आपको ये पसंद नहीं तो आप एकदम बारीक भी कर सकते हैं। और मैंने ये गोंद भी इसको ग्लास से कर लिया है, तोड़ लिया है थोड़ा और इसमें मैं डाल रही हूँ और इसको रख देंगे साइड में। अभी हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस चालू कर दिया, इसमें मैंने तीन से चार चम्मच पानी डाल दिया है कढ़ाई में और जो हमने गुड़ बारीक काट के रखा था ना वो इसमें डाल दिया है। तो पानी के साथ इसको हम पिघालेंगे गुड़ को। ये तब तक हमको गर्म करना है जब तक इसमें एक उबाल आ जाए और थोड़े बबल आने दिख जाए ना, तब तक उबालना है, इसकी कोई चाशनी नहीं बनाना है। और ये ठंडा होने के बाद अपने सेम फॉर्म में आ जाता है। तो देखिए गुड़ हो चुका है, इसमें थोड़े बहुत इसके गुठली रह चुकी है तो ये गर्म रहेगा तब तक वो भी फूट जाएगी और इसमें घुल जाएगी। तो गुड़ को हम रखेंगे ऐसे साइड में और ये जो हमने मसाला बना के रखा है इसे अच्छे से चम्मच से मिक्स कर देंगे। मैं मेन इंग्रेडिएंट्स तो भूल ही गई हूँ। सौंफ डाल दिया है एक चम्मच और ये सौंफ डाल दिया है बारीक किया हुआ। तो ये तो ज़रूरी है डालना, सौंफ का तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है और सौंफ इसमें डाला ही जाता है। तो ये मिक्स कर दिया है और अभी मैं ये इसमें जो गुड़ हमने पिघाल के रखा था वो इसमें मैं डाल रही हूँ। गर्म बहुत है, बहुत ध्यान से डालना है, नहीं तो ये स्किन पे गिरता है तो स्किन साथ में लेके निकलता है। तो ये मैंने गुड़ डाल दिया है इसमें और इसे मिक्स कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोगों को ये लड्डू की रेसिपी कैसी लग रही है प्लीज़ हर इस वीडियो में रिक्वेस्ट करती हूँ तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसे थोड़ी देर ठंडा होने देना है और तब तक ठंडा होने देना है जब तक इसे हम हाथ से छू सकें। इतना ही ठंडा करना, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो लड्डू नहीं बनेंगे। अभी थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके आपको जैसा चाहिए वैसा साइज़ के लड्डू आप बनाइए। मैं मीडियम साइज़ के बना रही हूँ, आपको छोटा बड़ा जैसा बनाना है वैसा आप बनाइए। तो ये मैंने बना लिए हैं सब लड्डू और ये ठंडा होने के बाद और कड़क हो जाते हैं थोड़े, मतलब जम जाते हैं, घी रहता है तो। तो ये लड्डू बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स ये ठंडी के सीज़न में सब लोगों के घरों में बनते हैं तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। कल फिर आती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।